Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Delimitation Commission के बारे में। आपके मन में सवाल, Delimitation Commission क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं, स्पेसिफिक टॉपिक बुक में नहीं दिया फिर भी क्यों पढ़ रहे हैं? देखिए, पिछले वीडियो lecture में मैंने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो lecture में मैंने बताया था रिजर्वेशन ऑफ कंस्टिट्यूएंसी के बारे में, कि कंस्टिट्यूएंसीज को रिजर्व किया जाता है अलग-अलग सोशल ग्रुप के लिए जो डिप्राइव्ड थे। कहीं ना कहीं ऐसी पॉसिबिलिटी थी कि जो पावरफुल सोशल ग्रुप्स हैं वो ऑप्रेस्ड सोशल ग्रुप्स को प्रॉपरली रिप्रेजेंटेशन में आने नहीं देंगे। तो उसके चलते हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने क्या सोचा कि रिजर्वेशन जरूरी है कंस्टिट्यूएंसीज का। ठीक है, चलिए ठीक। लेकिन सवाल यह है कि कौन डिसाइड करेगा किस कंस्टिट्यूएंसी को रिजर्व किया जाए, किसके लिए रिजर्व किया जाए, कैसे किया जाए। तो तरह-तरह के सवाल थे। अब उन्हीं सभी सवालों का जवाब हमें Delimitation Commission में मिलने वाला है। ठीक, देखिए तो ये Delimitation Commission जो है इसे बाउंड्री कमीशन भी कहा जाता है। बाउंड्री कमीशन क्यों कहा जाता है? क्योंकि बाउंड्री डिसाइड करता है कि एक कंस्टिट्यूएंसी की बाउंड्री कितनी होगी। पहला काम तो ये होता है, बाउंड्री डिसाइड करता है कि किसी भी कंस्टिट्यूएंसी की बाउंड्री कितनी होगी, कहां से कहां तक एक कंस्टिट्यूएंसी कहलाएगी। और दूसरी चीज ये भी करता है कि ये तय करता है कि हाँ कौन सी कंस्टिट्यूएंसी किसके लिए रिजर्व की जाए। ठीक है, so this is all about. अब अगर हम देखें तो the delimitation commission is appointed by the president of India. ठीक, अब देखो, हाँ एक और चीज, आप लोगों को तो कंसेप्ट पूरे याद करते ही चलना है, समझते चलना ही है। जो लोग कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो मैं उन्हें बता दूं, जब हम टॉपिक पढ़ते हैं और जैसे अब ये Delimitation Commission एक रैंडम टॉपिक हो गया, गवर्नमेंट के द्वारा एक कमीशन बनाया गया, अब अपॉइंटमेंट कौन करता है, तो ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं। ठीक है, अब ऐसे क्वेश्चंस अगर आते हैं तो अपॉइंटमेंट कौन करता है ध्यान रखना है। तो अब आपको यहाँ पे वन मार्क्स में, स्कूल में भी बच्चों को वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन आ सकते हैं, क्लैट वगैरह की प्रिपरेशन करोगे वहां इस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये छोटी चीजें हैं लेकिन मोटी चीजें हैं। ठीक, तो देखो क्या होता है, the delimitation commission is appointed by president of India and works in collaboration with the election commission of India. आगे पढ़ेंगे Election Commission को, बाकी आपको इतना तो पता ही है कि इलेक्शन करवाने की पूरी जिम्मेदारी Election Commission के ऊपर होती है। तो जो Delimitation Commission है वो क्या करता है, Election Commission के साथ मिलके काम करता है। ठीक है, पैरेलल चलता है, Election Commission के साथ मिलके काम करता है। और क्या काम रहता है उसका, तो it is appointed for the purpose of, for the purpose of drawing up the boundaries of constituency, जो मैंने आपको बताया। ठीक है, ये क्या करता है, बाउंड्रीज को ड्रॉ अप करता है, बताता है कि हाँ इस एरिया से इस एरिया तक एक कंस्टिट्यूएंसी। तो इस तरह से कंस्टिट्यूएंसी जो रहती है स्टेट के अंदर, जैसे अब ऐसा नहीं है कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की एक कंस्टिट्यूएंसी बना देंगे, स्टेट के अंदर अंदर किस हर स्टेट के अंदर जो स्पेसिफिक कंस्टिट्यूएंसीज बनाई जाती है उन कंस्टिट्यूएंसी को ड्रॉ अप कौन करता है, Delimitation Commission. ठीक, और उसके साथ साथ इसी कारण से इसे बाउंड्री कमीशन भी कहा जाता है। और एक और रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है ऑल ओवर द कंट्री, और दूसरी चीज क्या है जो हम पढ़ने वाले हैं अभी, कि जो रिजर्वेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कि किसको कितना रिजर्वेशन मिलेगा, मतलब किस शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज रिजर्व की जाएगी, तो कहां कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिजर्व करना है। तो आप ऐड करके एक और इसका फंक्शन लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो कि Delimitation Commission का पहला फंक्शन तो ये हो गया, it, it, it is appointed for the purpose of drawing up of the boundaries of constituencies all over the country, ठीक है। तो मतलब स्टेट के अंदर जो बाउंड्रीज बनेगी, एक तो वो हो गया, और दूसरा क्या फंक्शन हो जाएगा इसका कि it decides which constituency is to be reserved and where it is required to be reserve, ठीक है। कौन सी को करना है, कहां करना है, किसके लिए करना है, किसके लिए मतलब शेड्यूल कास्ट के लिए या शेड्यूल ट्राइब के लिए। तो ये फंक्शंस हो गए। देखो अब क्या है, क्वेश्चन ऐसा आ जाएगा, छोटा क्वेश्चन आ गया वन मार्क्स में, ठीक है, कि what is the function of delimitation commission. अब Delimitation Commission का फंक्शन एक नंबर में पूछ लिया, आपको पता है कि drawing up of the boundaries और उसके बाद में deciding which constituencies to be reserved and for whom, ठीक है। तो ऐसा ही सिंपल क्रिस्प आंसर, सिर्फ क्या करना है आपको, क्रक्स पकड़ के चलना है, और वो अगर आपको एसेंस पता है कि हाँ ये काम रहता है तो चीजें समझ में आ जाएगी। अभी तक हमारी कंट्री में चार बार Delimitation Commission अपॉइंट किया गया है, ठीक है। जो लेटेस्ट था तो वो 2002 में कुलदीप सिंह थे उस समय पे जो चेयरपर्सन थे, ठीक है। Justice Kuldip Singh was the chairperson of delimitation commission which was appointed in year 2002, ठीक है। आगे ना समझ में, तो एक गवर्नमेंट ऑर्डर से बनाई जाने वाली एक बॉडी है जिसका काम ये होता है, ये हमने पढ़ लिया है, Delimitation Commission है, ठीक। तो अब देखो आगे क्या है, किस बेसिस पे ये रिजर्व करती है कंस्टिट्यूएंसी। मेन मुद्दा ये इस चीज को हमें डिस्कस करना है कि Delimitation Commission जो है वो किस बेसिस पे कंस्टिट्यूएंसीज को रिजर्व करता है। तो the quota of constituencies to be reserve depends on the proportion of schedule caste and schedule tribe. देखिए तीन लोगों के लिए ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में हम देखें तो रिजर्वेशन का प्रोविजन रखा था, मतलब तीन ग्रुप के लिए, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और एंग्लो इंडियंस, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई थी, आपकी बुक में नहीं है, ध्यान रखते चलो। लेकिन तो अभी हम क्या करते हैं, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं। तो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन का क्या देखा जाता है, कंपोजिशन देखा जाता है, ठीक है। The quota of constituencies to be reserve depends on the proportion of schedule caste and schedule tribe in that state. मान लीजिए एक स्टेट लेते हैं हम, जैसे ओडिशा लेते हैं। अब ओडिशा में कितने शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लोग हैं उसका प्रपोर्शन देखा जाएगा, उस हिसाब से तय किया जाएगा कि हाँ यहाँ पे कितनी सीट्स जो है वो रिजर्व करना है, कितनी कंस्टिट्यूएंसीज जो है वो रिजर्व करना है। इलेक्शन में मतलब रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी मैंने बताया था पिछले वीडियो में, मतलब ये तय किया जाएगा कि यहां से जो भी कैंडिडेट इलेक्शन में खड़ा हो रहा है, ठीक है, अमीर है गरीब है मायने नहीं रखता है, मायने क्या रखता है कि वो स्पेसिफिक, अगर मान लो किसी कंस्टिट्यूएंसी को रिजर्व कर दिया शेड्यूल कास्ट के लिए, तो ये इंश्योर करना होगा कि जो भी कैंडिडेट जिसे भी टिकट मिल रहा है वो टिकट किसे मिले, शेड्यूल कास्ट के कैंडिडेट को ही मिले। जो कैंडिडेट कंटेस्ट कर रहे हैं वो शेड्यूल कास्ट का होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखो क्या है, तो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन के बेसिस पे आप रिजर्व करोगे। अब यहां पे एक चीज देखना है, cases are different for both the groups. Cases कैसे डिफरेंट है देखो, तो शेड्यूल कास्ट के लिए जब किसी भी कंस्टिट्यूएंसी को रिजर्व करना है तो डिलिमिटेशन एक अलग चीज देखेगा, जब शेड्यूल कास्ट के लिए करना है तो Delimitation Commission एक अलग चीज देखेगा। आगे ना समझ में? तो शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट दोनों के लिए अलग-अलग क्राइटेरिया, अलग-अलग, अलग-अलग पर्सपेक्टिव से अलग-अलग, अ, कह सकते हैं स्टेप्स ली जाती है Delimitation Commission की के द्वारा रिजर्वेशन प्रोवाइड करने के लिए उन कॉन्स्टिट्यूएंसीज को। तो those constituencies that have the highest proportion of scheduled tribe population are reserved for scheduled tribe. Simple सी चीज है, schedule caste, uh, sorry scheduled tribe के लिए जब क्या करना है आपको किसी भी कंस्टिट्यूएंसी को रिजर्व करना है, तब आप क्या करेंगे, तब आप ये देखेंगे कि जिस भी कंस्टिट्यूएंसी में शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है, ठीक है, शेड्यूल ट्राइब की पॉपुलेशन मतलब वहां के लोग जो हैं तो वो शेड्यूल ट्राइब वाली कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, वो किसी ना किसी ट्राइबल, अ, ग्रुप को बिलोंग करते हैं जिसे हमने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने रिकॉग्नाइज किया है। तो those constituency that have the highest proportion of scheduled tribe population are reserved for scheduled tribe, ठीक है। तो जहां पे शेड्यूल ट्राइब के लोग रहेंगे वो कंस्टिट्यूएंसीज को शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्व कर दिया जाएगा। दिखती बात है क्योंकि ट्राइब्स वहीं रह रहे हैं, ठीक है, तो उनकी कंस्टिट्यूएंसी वहीं के वहीं रिजर्व कर दी। अब केस अगर देखें किसका, शेड्यूल कास्ट का, तब दो तरीके का इस्तेमाल करता है Delimitation Commission. कौन-कौन से दो तरीके हैं? It picks constituencies that have higher proportion of schedule caste population. तो अब क्या होता है, जैसे हमारी कंट्री है, अब हमारी कंट्री में कंस्टिट्यूएंसीज है 500, कितनी, 543, 543 कंस्टिट्यूएंसीज हैं। तो अब Delimitation Commission क्या करेगा, वो देखेगा कि कितनी कंस्टिट्यूएंसीज ऐसी है जहां पे शेड्यूल कास्ट के लोगों की पॉपुलेशन जो प्रपोर्शन है, ठीक है, वो हाई है, ठीक है। It is somewhat similar with the case of scheduled tribe, जो अभी शेड्यूल ट्राइब के ऊपर केस देखा हमने तो उससे कुछ मिलता जुलता है। अब क्या देखेगा Delimitation Commission कि कहां पे शेड्यूल कास्ट के लोगों की पॉपुलेशन ज्यादा है, ठीक है, ये देख लिया। फिर उसके बाद में क्या होता है, it also spreads these constituencies in different region of the state. ये चीज समझने वाली है, देखो, क्योंकि शेड्यूल ट्राइब तो हमने देख लिया, ट्राइब्स हैं तो वो जंगलों में रह रहे हैं, उनकी कंस्टिट्यूएंसी फिक्स है, ठीक है। लेकिन शेड्यूल कास्ट के लोग क्या हैं, अब वो शेड्यूल कास्ट के लोग मान लो कि वो, अ, माइग्रेट भी कर गए, ट्राइब्स तो वहीं रहेंगे, ट्राइब्स का अपना कल्चर जुड़ा हुआ है, इसलिए उन्हें हमने, अ, ये रिकॉग्नाइज कर लिया कि हाँ ये लोग यहीं रहते हैं। लेकिन शेड्यूल कास्ट के लोग जो हैं तो ये इवनली स्प्रेड है, ठीक है, मतलब हर कंस्टिट्यूएंसी में आपको शेड्यूल कास्ट के लोग तो मिल ही जाएंगे, ठीक है, थोड़ा कम प-, अ, प्रपोर्शन होगा लेकिन मिल ही जाएंगे। तो सबसे पहले Delimitation Commission क्या करता है, पहले तो ये देखता है कि जिन कंस्टिट्यूएंसीज में उनका प्रपोर्शन ज्यादा है, पॉपुलेशन का प्रपोर्शन ज्यादा है, उन्हें रिजर्व कर देता है, ठीक है। अब उसके बाद में फिर ये भी ध्यान रखता है कि कहीं-कहीं शेड्यूल कास्ट के लोगों का प्रपोर्शन कम है लेकिन है तो सही वहां भी, उन्हें भी कभी वहां से, अ, रिप्रे-, अपने आप को रिप्रेजेंट करने का मौका मिलना चाहिए। तो इसके चलते क्या है, it also spread these constituencies in different regions of the state. तो कंस्टिट्यूएंसीज जो रिजर्व कंस्टिट्यूएंसीज प्रोवाइड की जाएगी शेड्यूल कास्ट के लिए, तो कहां कहां की जाएगी, एक तो जहां पॉपुलेशन ज्यादा है और दूसरा इवनली स्प्रेड कर देता है, ठीक है। Delimitation Commission कुछ सीट्स इवनली, मतलब मान लो कि कोई एक ऐसी सीट है जहां पे शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन कम है, लेकिन किसी इलेक्शन में, ठीक है, मान लो जैसे फिफ्टींथ जनरल इलेक्शन जो हुए तो उसमें एक सीट जहां पे कभी जनरल सीट आया करती थी, मतलब जनरल कंस्टिट्यूएंसी रहती थी, कोई भी अपने आप को कंटेस्ट करवा सकता था, तो उसे रिजर्व कर दी उन्होंने शेड्यूल कास्ट के लिए। क्यों? क्योंकि ये रोटेशनल बेसिस पे चलता है। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था क्या कि these reserve constituencies can be rotated rotated each time the delimitation exercise is undertaken. तो जैसे चार बार डिलिमिटेशन हुआ है, तो वो चार बार डिलिमिटेशन में क्या है कि जो कंस्टिट्यूएंसीज थी जिन्हें रिजर्व किया गया था, ठीक है, उन्हें चेंज भी कर दिया जाता था कि वहां के जनरल कैटेगरी के लोगों को भी ऐसा लगे कि हमें भी तो कभी मौका मिले इस कंस्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ने का, और जो शेड्यूल कास्ट दूसरे कंस्टिट्यूएंसी में रह रहे थे जो रिजर्व नहीं थी, तो उन्हें भी ऐसा लगे कि हमें भी कभी रिजर्वेशन मिल सकता है। तो इस तरह से क्या होता रहता है, रिजर्वेशन कह सकते हैं आप शफल होता रहता है, ठीक है। ये शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब का पड़ा, और जहां पे ट्राइबल पॉपुलेशन है तो वहां तो शेड्यूल ट्राइब के लिए रिजर्व कर दी जाती है कंस्टिट्यूएंसी को। ये होता है Delimitation Commission का काम, और वो किस तरह से करता है मैंने ये आपको बताया, ठीक है। अब आगे देखते हैं एक चीज, अब एक अलग डायमेंशन बताता हूं मैं, ठीक है, थोड़ा सा डिलिमिटेशन से हटके है, कॉन्स्टिट्यूएंसी से मतलब रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी से जुड़ा हुआ है। तो in the constitution similar reservation for other disadvantaged disadvantaged groups was not there. देखो क्या बोल रहा हूं, in the constitution similar reservation for disadvantage group was not there, मतलब जब ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया, ठीक है, तो हमने क्या देखा कि जो मैंने आपको बताया शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और एंग्लो इंडियन, इन लोगों के लिए कंस्टिट्यूएंसीज रिजर्व कर दी, ठीक है। इन लोगों के लिए जब कंस्टिट्यूएंसीज रिजर्व कर दी, मतलब इनकी इन लोगों के लिए अलग अलग नंबर ऑफ सीट्स क्या कर दी, रिजर्व कर दी। जो सीट्स के नंबर मैंने आपको बताए थे, याद है? जल्दी से बताएंगे कितनी कितनी सीट कहां कहां रिजर्व करी है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो अब जो सीट्स रिजर्व करी थी ना, वो सीट्स के नंबर बढ़ते घटते रहते हैं। जैसे मैंने बताया कि हर बार जब भी डिलिमिटेशन एक्सरसाइज होगी, ठीक है, जब Delimitation Commission को अपॉइंट किया जाएगा डिलिमिटेशन एक्सरसाइज को परफॉर्म करने के लिए, मतलब बाउंड्रीज को रीड्रॉ करने के लिए, शफल करने के लिए, नंबर बढ़ाने घटाने के लिए, ठीक है, तो उस समय पे क्या होता है, उस समय पे वो अपना काम परफॉर्म करते हैं। लेकिन अब हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए था, ठीक है। Similar reservation for other disadvantage groups, मतलब जो कंस्टिट्यूएंसी का रिजर्वेशन हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ एस टी एस सी के लिए है, दूसरे सोशल ग्रुप जैसे वुमेन वगैरह के लिए नहीं है। अब आप बोलोगे रिजर्वेशन फॉर वुमेन तो है, ठीक है, तो ध्यान दो मैंने क्या कहा, reservation for Lok Sabha and Rajya Sabha की बात कर रहे हैं हम, लोकसभा राज्यसभा, ठीक है। यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन ने ये नहीं, मतलब ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ भी नहीं था कि आ, क्या बोलते हैं, जो पंचायत लेवल है, पंचायत लेवल पे जैसे इलेक्शंस होते हैं, तो पंचायत लेवल पे जो इलेक्शन होते हैं वहां पे हम क्या देखते हैं, विमेन के लिए भी रिजर्वेशन है, ठीक है। अब आपके मन में सवाल ये आएगा कि सिमिलर रिजर्वेशन विमेन के लिए जनरल Election में, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में क्यों नहीं लाया जा सकते? तो उन सारे सवालों का जवाब हम देखते देखो क्या है। तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, similar reservation for other disadvantage group was not there, ठीक है। तो जो रिजर्वेशन ऑफ वुमेन की आप बात कर रहे हो, तो रिजर्वेशन ऑफ वुमेन कहां पे है? सिर्फ लोकल लेवल पे है, ठीक है। लोकल लेवल मतलब पंचायती Election जो होते हैं, पंचायत Election और अर्बन लोकल बॉडी के जो म्युनिसिपैलिटी वगैरह के Election होते हैं, सिर्फ उसी के लिए है। तो अब क्या होता है देखो, very few women are elected to representative bodies. अब क्योंकि जैसे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को तो रिजर्वेशन दे दिया, तो उनका प्रपोर्शन पार्लियामेंट में, लोकसभा में आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन विमेन का क्या है, जब विमेन को रिजर्वेशन नहीं है लोकसभा राज्यसभा में, क्लियर हो गया यहां तक, विमेन को रिजर्वेशन नहीं है तो उसके चलते क्या होता है, very few women are elected to representative bodies, ठीक है। Considering this, the demand for reserving one third seats for women in Lok Sabha and Rajya Sabha is increasingly articulated, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि रिजर्वेशन नहीं है इस कारण विमेन का जो आप देखोगे 5%, 10% टोटल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की अगर बात की जाए तो जो टोटल कह सकते हैं कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में जितने भी टोटल एमएलएज होते हैं अलग अलग स्टेट में, तो उन एमएलएज में विमेन का अगर रिप्रेजेंटेशन देखोगे तो 5%, 10% बहुत कम रिजर्वेशन होता है, ठीक है, मतलब बहुत कम रिप्रेजेंटेशन होता है विमेन का। अब जब कम रिप्रेजेंटेशन है तो इसके लिए डिमांड उठी किस चीज की, कि जिस तरह से शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए कंस्टिट्यूएंसीज को रिजर्व किया गया है, वैसे ही विमेन के लिए भी कंस्टिट्यूएंसीज को क्या किया जाए, रिजर्व किया जाए, ठीक है। तो इज इंक्रीजिंगली आर्टिकुलेटेड। अब why not in rural and urban local bodies, तो जैसे मैंने आपको बता दिया रूरल और अर्बन लोकल बॉडीज में तो रिजर्वेशन डिमांड करने की जरूरत ही नहीं है अब, क्यों? क्योंकि रिजर्वेशन पहले से मिल चुका है। तो ये पॉइंट सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए था, ध्यान रखना है कि रूरल और अर्बन लोकल बॉडीज जो है, जो थर्ड टीयर है हमारी गवर्नमेंट का, वहां पे रिजर्वेशन है वुमेन के लिए भी, शेड्यूल कास्ट के लिए भी, शेड्यूल ट्राइब के लिए भी। रिजर्वेशन जैसे अगर आप देखो, यहाँ पे एक चीज दिखाता हूं मैं आपको। अब आप ये सीन देखो पार्लियामेंट का, तो यहाँ पे क्या है, आप विमेन देखोगे तो you can count on fingers, one, ठीक है, टू, बस मेरे को तो दो ही दिख रहे हैं, तो ज्यादा विमेन का रिप्रेजेंटेशन है ही नहीं ना, तो इसलिए डिमांड उठती है कि उन्हें भी रिप्रेजेंटेशन दिया जाना चाहिए। अब आप बोलो, अब आप बोलोगे रिप्रेजेंटेशन देने के लिए रिजर्वेशन दे दो वुमेन को भी, जैसे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को दिया है, तो जी हाँ, उसके लिए लेकिन पॉलिटिकल विल लगेगी, मतलब पॉलिटिशियंस को आगे होके करना पड़ेगी इन चीजों को, ठीक है। Reservation for Lok Sabha and Vidhan Sabha would require an amendment. तो विमेन को अगर रिजर्वेशन दिलवाना है इसी तरह से विमेन के लिए कंस्टिट्यूएंसीज को अगर रिजर्व करवाना है तो reservation of constituencies for Lok Sabha and Vidhan Sabha would require an amendment to the constitution. इसके लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट, कॉन्स्टिट्यूशन में क्योंकि ओरिजिनली नहीं है तो आपको क्या करना होगा, अमेंडमेंट लाना होगा ना। तो आपको क्या करना होगा, एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाना होगा। Such an amendment has been proposed several times in the parliament but has not yet been passed. ठीक है, तो ऐसे प्रपोजल निकल जाते हैं, राज्यसभा से बिल पास हो जाएगा, लोकसभा में पास नहीं हो रहा है, तो क्या होता है कि प्रपोजल बहुत बार रखे गए हैं लेकिन वो कभी भी लॉ में कन्वर्ट नहीं हो पाया। So this was all about this topic. इस वीडियो में हमने ये सारा सब कुछ पढ़ा है। अब नेक्स्ट वीडियो lecture में हम क्या पढ़ने वाले हैं, नेक्स्ट वीडियो lecture में हम free एंड फेयर इलेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर है? तो देखो इलेक्शन हो गया, जैसे Chapter देखें इलेक्शन की सारी चीजें बताई, रिप्रेजेंटेशन के बारे में बता दिया, रिजर्वेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में बता दिया है। अब हम Chapter को आगे बढ़ाएंगे और free एंड फेयर इलेक्शन के बारे में कुछ पढ़ने वाले हैं। यहां तक किसी को किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.